कोरोना संकट के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार की शाम को एक बड़ा ऐलान किया है। योग दिवस यानी इक्कीस जून से देश में अठारह साल से अधिक उम्र वाले सभी लोगों को भारत सरकार द्वारा मुफ्त वैक्सीन लगाई जाए। पीएम मोदी ने ऐलान किया कि राज्यों से वैक्सीनेशन का काम वापस लिया जाएगा और अब केंद्र सरकार ही ये काम करेगी।
बता दें कि अब तक वैक्सीन का पचास फीसदी काम केंद्र सरकार, पच्चीस फीसदी राज्य सरकारें और पच्चीस फीसदी प्राइवेट सेक्टर के हाथ में था। अब वैक्सीन का पचहत्तर फीसदी हिस्सा केंद्र सरकार और बाकी हिस्सा प्राइवेट सेक्टर को मिलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, देश के किसी भी राज्य सरकार को वैक्सीन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। अब तक देश के करोड़ों लोगों को मुफ्त वैक्सीन मिली है। अब अठारह वर्ष की आयु के लोग भी इसमें जुड़ जाएंगे। सभी देशवासियों के लिए भारत सरकार ही मुफ्त वैक्सीन उपलब्ध करवाएगी। पीएम मोदी ने कहा कि देश में बन रही वैक्सीन में से पच्चीस प्रतिशत प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल सीधे ले पाए, ये व्यवस्था जारी रहेगी। प्राइवेट अस्पताल वैक्सीन की निर्धारित कीमतों के उपरांत एक डोज पर अधिकतम एक सौ पचास रुपए ही सर्विस चार्ज ले सकेंगे। इसकी निगरानी करने का काम राज्य सरकारों के पास ही रहेगा। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर से देश की लड़ाई जारी है। दुनिया के कई देशों की तरह भारत भी बहुत पीड़ा से गुजर रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि कई लोगों ने अपने परिजनों को खोया है। ऐसे सभी परिवारों के साथ मेरी संवेदनाएं हैं। कोरोना वैक्सीन को लेकर पैदा हो रही भ्रांतियों को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोई भी किसी अफवाह में न आए और बयानों पर न जाए। हर कोई वैक्सीन लगवाए। समाज के प्रबुद्धजन आम लोगों से वैक्सीन लगाने की अपील करे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसी के साथ एक और बड़ा ऐलान किया। अब नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक देश के अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया जाएगा। केंद्र सरकार ने पिछले साल भी ऐसी ही स्कीम चलाई थी। पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर के बीच फिर संकट हुआ है। ऐसे में अब सरकार फिर ये स्कीम ला रही है। पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना के खिलाफ कारगर हथियार कोविड के प्रोटोकॉल है और वैक्सीन सुरक्षा कवच है। पीएम मोदी ने दुनिया के कई देशों में वैक्सीन की मांग ज्यादा है और वैक्सीन बनाने की कंपनी कम है। भारत की अगर अपनी वैक्सीन ना होती तो हाल कुछ होता। पिछले पचास से साठ साल का इतिहास यही कहता है कि हमारे यहाँ दुनिया में वैक्सीन आने के कई दिनों बाद टीका आता था। बीसीएन न्यूज के लिए दिशा हटवार की रिपोर्ट।